हाय गाइस, welcome back. मैं प्रत्युष कुलश्रेष्ठ आप सभी का शिक्षा धन में स्वागत करता हूं। जैसा कि आप लोगों को पता है कि इस बार CTET का एग्जाम आपका ऑनलाइन होने जा रहा है, तो इसके लिए हमने आपको पहले भी बताया था कि आपको मॉक को कैसे फेस करना है, ओके, और क्या-क्या सावधानी आपको रखनी है, क्या-क्या गलतियां नहीं करनी है। खास तौर पे ऑनलाइन में आपका ये है कि पहले आपका कुछ क्वेश्चन ये होते थे कि आप उसमें ओ एम आर शीट पे सर्किल नहीं बना पा रहे हो उस पर या डार्क नहीं कर पा रहे हो, तो ये सब इसमें आप दिक्कतें नहीं आएंगी क्योंकि आपको वन बाई वन ही आपको मार्क करते हुए आगे बढ़ना है। ओके, तो यहाँ पे एक बार दोबारा आपको बता देते हैं कैसे कैसे आपको इंटरफेस देखने को मिलने वाला है वहाँ। तो सब ये हम आपको बता भी रहे हैं और आपको लिंक भी प्रोवाइड करवा देंगे, जिससे आप खुद भी एक बार करके देख लेना, क्योंकि कल से ही आपके एग्जाम स्टार्ट हो रहे हैं, राइट। तो देखिए यहाँ पे आपकी ऑफिशियल साइट है CTET की, यहाँ पे आप देख पा रहे हो क्या लिखा हुआ है, मॉक टेस्ट, राइट। इस पे आप सिंपली क्लिक करोगे तो उसके पास इसका लॉगिन का पेज आपका ओपन हो जाएगा। ओके, यही आपका जो है वहाँ पे पेज दिखाई देगा आपके सिस्टम पे, जहाँ यहाँ पे आपको क्या है अपनी पिक दिखाई देगी। ओके, यहाँ पे आपको अपनी फोटो दिखाई देगी और यहाँ आपका नाम लिखा होगा। अगर आपका ये नाम यहाँ पे या आपका फोटो नहीं दिख रहा है तो वहाँ पे जो भी टीचर होंगे, इन्विजिलेटर होंगे, वहाँ आप उनसे बोलोगे कि सर मेरा स्क्रीन पे फोटो नहीं दिख रहा है। ओके, उसके बाद लॉगिन की बात करें, यही दो स्टेप आपको वहाँ पे भी दिखाई देने वाली हैं। ओके, इसमें क्या होगा, इसमें आपसे हो सकता है वहाँ पे एप्लीकेशन नंबर फीड करवाया जाए और यहाँ आपका पासवर्ड आता है, वो आपका ज़्यादातर डीओबी होता है। क्या होता है, डेट ऑफ बर्थ आपकी होती है। ओके, बाकी ये चीज़ें वो आपको बता देंगे, सिंपल है, कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात है नहीं इसमें। ओके, जैसे ही आपका टाइम होगा वहाँ पे आप साइन इन करोगे। इसे साइन इन करने के पास आपके पास ऐसा कुछ इंटरफेस निकल के आएगा जहाँ पे क्या लिखा हुआ है, please read the instruction carefully. यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शंस हैं आपके पेपर के रिगार्डिंग, वो इंग्लिश में दे रखे हैं। आप यहाँ देखिए व्यू इन क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, ये देखिए जहाँ हम सर्कल कर रहे हैं ये यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, इंग्लिश में लिखा हुआ है। आपका मन है कि आप इसे हिंदी में पढ़ना चाह रहे हो तो सिंपली इस एरो पे आप क्लिक करेंगे, हिंदी पे कर देंगे, सही है। तो बस आपका ये हिंदी में चेंज हो जाएगा कि आपका तो 50 मिनट का आपको समय मिलेगा। और ये कुछ इसमें इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं, अपने हिसाब से आप देख लीजिएगा। ओके, बाकी ये हम अभी आपको आगे बता भी देंगे। इसके बाद आप यहाँ पे नेक्स्ट पे करोगे और यहाँ पे आपने हिंदी में किया था तो वो ही है। यहाँ जरा आप ध्यान से करिएगा। ओके, ये जो आपका है ना चूज your default language, ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि अब इसमें जो आपका है ना डिफ़ॉल्ट का मतलब ये होता है जो आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे वो इसी लैंग्वेज में देखने को मिलेंगे। ओके, कई बार होता ही है हम जल्दबाजी में या तो इंग्लिश ले लेते हैं या हिंदी ले ले, ले लेते हैं, तो वहाँ पे ये है कि हमें बारी बारी फिर चेंज करना पड़ता है। हम यहाँ पे हिंदी ले लेते हैं कि हमारा जो क्वेश्चन हमें पहली बार दिखाई दे वो हिंदी में ही दिखाई दे। ओके, और ये आपका यहाँ पे डिक्लेरेशन है। उसके बाद आप यहाँ पे क्लिक कर दोगे यस I agree, उसके बाद I am ready to begin. जैसे ही आप ये स्टार्ट करोगे तो आपका क्या है, आपका जो पेपर होगा वो आपके सामने खुल के आ जाएगा। अब चीज एक आपको ध्यान में रखनी है क्या, ये आपकी लैंग्वेज है, ये इंग्लिश हो गई और ये आपकी क्या हो गई, हिंदी लैंग्वेज हो गई। दिख रहा होगा सभी को, ये आपकी इंग्लिश हो गई, ये हिंदी हो गई। तो ज़रूरी नहीं है कि आपको अब यही देनी है, ये खुल के आपके सामने आ गया है तो ज़रूरी नहीं है। आप क्या करो, यहाँ पे आपको तीन स्ट्रिप और दिखाई दे रही हैं, ये आपको एक स्ट्रिप लैंग्वेज की ये दिखाई दे रही है और ये दिखाई दे रही है, सही है। तो इसमें जरा ध्यान से आप एक चीज़ ध्यान रखिएगा, ये जब आप ओपन करोगे, ये तो सबका कॉमन है, ये सबसे पहले सीडीपी खुल के आ गया, ओके। आपका मन है कि मुझे पहले मैथ करना है तो आप मैथ पे इधर देख लोगे और इधर ईवीएस अपना देख लोगे, ओके। ये तो सभी का कॉमन है। तो सिंपली आप यहाँ पे क्या है, कोई भी आपके पास क्वेश्चन आया, आपने यहाँ पे सेकंड जैसे लगा दिया, ओके। यहाँ पे नीचे आपको कर्सर लेके जाना है, कई बार आपको क्वेश्चन काफ़ी लंबे मिलने वाले हैं तो आपने यहाँ पढ़ लिया। उसके बाद ये एरो जो आपको दिखाई दे रहा है, ओके, ये वाला एरो जो आपको दिखाई दे रहा है उस पर सिंपली आप क्लिक कर दोगे। क्लिक करने के बाद सिंपली वो आपका नीचे पहुँच जाएगा, ओके। दोबारा आपको ऊपर जाना है, इस पर क्लिक कर देंगे। तब के लिए हम आपको बता रहे हैं जब आपका जो क्वेश्चन हो काफ़ी ज़्यादा लेंदी होता है, जैसे पैराग्राफ आपको ऊपर से पढ़ना है तो आपका टाइम इसमें बच जाएगा, ओके। इसके बाद क्या है, आपको लग रहा है कि ये वाला ऑप्शन मेरा थोड़ा सा गलत हो गया है, तो यहाँ से आप इसे क्लियर कर दोगे, दूसरे ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे, फिर ये आगे बढ़ जाओगे आप, ओके। नेक्स्ट एंड सेव। अब देखिए जो आपने यहाँ पे सेव कर दिया है वो कैसा हो गया, ग्रीन हो गया, है ना। और जो क्वेश्चन आपने अभी अटेम्प्ट नहीं किया वो आपका रेड रहेगा, ओके। उसके बाद अगर हम बात करें क्या, अब ये सेकंड क्वेश्चन आपके सामने आया, अब इसका आंसर आपको अभी नहीं देना है, बाद में देना है आपको। तो यहाँ क्या कर देंगे, मार्क एंड रिव्यू आप कर दोगे और नेक्स्ट हो जाएगा, सही है। तो ये कैसा हो जाएगा, ये आपका पर्पल बन के यहाँ पे सामने आ जाएगा, ओके। थर्ड क्वेश्चन ऐसा है कि अब आपको ये देना ही नहीं है, ओके। वैसे तो आपका नेगेटिव यहाँ पे है नहीं, तो अटेम्प्ट आप सभी ही करके आओगे, कोई भी छोड़ोगे नहीं, लेकिन फिर भी हम सब आपको बता देते हैं। आप डायरेक्टली यहाँ पे क्या आ गए, इसे छोड़ के नेक्स्ट पे आगे बढ़ गए, तो ये देखिए यहाँ पे क्या होगा, थर्ड वाला आपका रेड हो जाएगा, ओके। अब एक क्या है, यहाँ पे फोर्थ है, पोल वर्क का आ गया। अब यहाँ पे क्या है, मान लेते हैं ये आपका सेकंड नंबर हो गया, ओके। यहाँ पे हम पढ़ नहीं रहे हैं, बस आपको समझा रहे हैं, ओके। तो ये सेकंड ऑप्शन है, यहाँ पे आपने क्लिक तो कर दिया, लेकिन आपको लग रहा है कि यहाँ कुछ ना कोई डाउट है, तो आप क्या करोगे, मार्क एंड रिव्यू नेक्स्ट कर दोगे। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या हुआ है कि आपको पता चल जाएगा फोर्थ नंबर पे कि हाँ मैंने इसे मार्क के लिए छोड़ा हुआ है, रिव्यू करने के लिए छोड़ा हुआ है, सही है। अब जैसे आप इसमें आगे बढ़ते चले गए, ओके, बाद में आपके पास क्या होगा, ये रेड वाले जो आपको दिख रहा है ना, इसका मतलब आप डायरेक्टली यहाँ पहुंचोगे, क्लिक कर देना किसी पे भी, जैसे 23 है तुरंत आप वहां पे पहुंच जाओगे, ओके, जिस भी क्वेश्चन पे आपको जाना है। इसके बाद वही आपका मैथ का है, आपको 30 क्वेश्चन मिलेंगे, वही वैसे ही आपको ईवीएस के मिलने वाले हैं। अब इसी में एक बात और समझ लीजिए, अगर आपको ये क्वेश्चन, ओके, हिंदी में आपने डिफॉल्ट था तो हिंदी में तो आपको दिखाई दे रहा है, है ना, लेकिन कुछ ऑप्शन ऐसे होंगे जो आपको हिंदी में नहीं समझ में आ रहे हैं, ओके। तो इसके लिए आप क्या करोगे, सिंपली व्यू इन जो लिखा हुआ है यहाँ पे अभी हिंदी है, क्यों? क्योंकि हमने डिफॉल्ट दे रखा था वहां पे हिंदी लैंग्वेज को।
सिंपली आप यहाँ एरो पे क्लिक करो इंग्लिश में, तो ये इंग्लिश में आपका चेंज हो जाएगा। ओके, चाहे आपका कोई भी हो, इसमें आपको यहाँ जैसे आपका इंग्लिश हो गया तो ये डिफ़ॉल्ट में आपको हिंदी में ही दिखाई देगा, बाद में आप इसे चेंज कर सकते हो इंग्लिश में। ओके, यहाँ पे वैसे ये आपका चेंज करने में इंग्लिश में आया, लेकिन वहाँ पे आपको ये हिंदी में ही दिखाई देगा डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज में। ओके, इसी के संग अगर हम बात करें लैंग्वेज की, ओके, तो लैंग्वेज की बात करें तो लैंग्वेज तो जो आप लोगे पहले उसी में आपको शो करेगा, आप चेंज भी करोगे तो फिर भी वो चेंज नहीं होगा, क्योंकि वो इंग्लिश वाला इंग्लिश में दिखेगा और हिंदी वाला आपको हिंदी में ही दिखेगा। ओके, चलिए फिर आगे बात करते हैं इसी में। इस अब बात कर लेते हैं लैंग्वेज की। लैंग्वेज फर्स्ट आपकी कौन सी है उसके अकॉर्डिंग ही करेगा। अगर लैंग्वेज फर्स्ट आपने इंग्लिश ली है तो, तो आप ये अटेम्प्ट करने वाले हो, लैंग्वेज फर्स्ट आपने हिंदी ली है तो आप ये अटेम्प्ट करने वाले हो। ध्यान से यहाँ फुल फोकस होके चीज़ें आपको करनी है, सही है क्या? आपका ये हिंदी है तो उसके बाद सामाजिक अंतःक्रिया से भाषा सीखने का समर्थन डैश ने किया है, तो आपको पता है किसने किया है, है ना, किसने किया है, तो उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे क्या कर दोगे, क्लिक कर दोगे और नेक्स्ट कर दोगे इस पे, सही है। उसके बाद अगर आपने क्या किया है, इंग्लिश ली है तो आप ये वाला सॉल्व करने वाले हो फर्स्ट चॉइस में। उसके बाद अगर हम लैंग्वेज की और की बात करें तो आपने दूसरी लैंग्वेज कौन सी ली है जो आपने फर्स्ट में नहीं ली होगी, उसके अलग आपके जो होगा वो आपने सेकंड में ले रखी होगी। जैसे आपने पहले में हिंदी ली है, दूसरे में आपने इंग्लिश ली है, सेम आप इसे यहाँ पे करोगे। एंड में क्या है, आप का जब टाइम है वो देखिए यहाँ पे चल रहा है। अब खास तौर पे जो चीज़ें आपको वहाँ पे ध्यान रखनी है, ये टाइम आपको हर क्वेश्चन करने के बाद नहीं देखना है। ओके, आप एक सेक्शन कर लो, फिर आराम से टाइम देखो, ओके, और उसके बाद फिर आगे बढ़ जाओ, फिर आगे बढ़ जाओ। ये आप हर क्वेश्चन पे जब टाइम देखते हो तो आपका टाइम काफ़ी वेस्ट हो जाता है और आप थोड़े से वहाँ पे टेंशन में भी आ जाते हो, सही है। तो नॉर्मली आप अपना अप, एक टाइम सेट कर लो कि एक सीडीपी पोर्शन है मुझे वो कितनी देर में करना है, उसके बाद मैथ पे मुझे कितना टाइम देना है, पहले से आप अपना सेट कर लो उसी हिसाब से। ओके, जैसे ही आपका ये टाइम ओवर होगा यहाँ पे खुद ये सबमिट हो जाएगा, बंद हो जाएगा, आपको सबमिट करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। और हम यही कहेंगे जब तक आपका पूरा टाइम ना हो जाए तब तक आप सबमिट मत करना इसे। ओके, सबमिट मत करना, कुछ भी आपका टाइम बचा है तो आप इसे रीचेक करो, कहीं भी आपको लग रहा है ओके तो उसे रीचेक करो, कहीं ना कहीं मिस्टेक आपको मिल ही जाएगी। ओके, ज़्यादा इसमें एडवांस नहीं बनना है कि भाई मैंने तो समय से पहले कर दिया, मैं पहले सबमिट कर देता हूँ, भाई सिलेक्शन आपके सही और गलत पे होगा, आपके जल्दी सबमिट करने पे नहीं होगा। ओके, तो आप पूरा अपना कर लेना, सबमिट वो अपने आप हो जाएगा क्योंकि यहाँ क्लॉक चल रही है, जैसे यहाँ पे खत्म हुआ टाइम वो अपने आप बंद हो जाएगा आपका। ओके, जितने क्वेश्चन आपने करें वो अपने आप सेव हो जाएंगे सब चीज़। ओके, अब यहाँ पे मान लेते हैं ये सबमिट करने के बाद अब यहाँ पे पूरा आपके पास ओवरव्यू आ जाएगा कि कितने क्वेश्चन आपके थे सीडीपी में, कितने आपने आंसर करे हैं, कितने not answer हैं, कितने मार्क रिव्यू में छोड़े हैं, कितने not visit हैं, सब आपके सामने यहाँ पे आ जाएगा। ओके, बाद में आपको क्या है सबमिट करना है, यस कर दो और ये आपका क्या हो जाएगा, सबमिट हो जाएगा। क्लियर।
बस ये है, तो बस आराम से जाइए, एक बार मॉक आप दे के देख लीजिए, ऑफिशियल साइट पे ये पड़े हुए हैं। बाकी किसी को कोई दिक्कत हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर आप मेंशन कर दीजिएगा। जैसे आपने पूछा था हिंदी इंग्लिश में, तो आप बस लैंग्वेज चेंज करिएगा, आपका हिंदी से इंग्लिश में चेंज हो जाएगा या इंग्लिश से हिंदी में चेंज हो जाएगा। ओके, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। जय हिंद, जय भारत।